दोस्तों आज हम विजिट कर रहे हैं शिव सागर एग्रो टूरिजम तापोड़ा एंट्री करते ही राइट हैंड सैड में इनका बहुत बड़ा पारकिंग है यहाँ 10 से 12 फोर विलर्स आराम से लग सकती है यह रेड कलर का इनका रिसेप्शन रूम है आते ही आपको यहाँ पे एंट्री करनी पड़ेगी यहाँ पे पूरे दिन का टाइम शेडियूल का बोर्ड लगाया हुआ है रिसेप्शन के बाजू में ही जूला है उसके बाजू में सिट आउट एरिया जहाँ पे आप कैरम, चेस जैसे गेम इंजॉई कर सकते हो और सामने है प्ले एरिया जहाँ पे आप क्रिकेड, बैडमेंटन ऐसे गेम्स खेल सकते हो अब मैं आपको रूम अंदर से दिखाता हूँ अल्रड़ी हमने एंट्री कर ली है, इसलिए सब सामान बिखरा पड़ा हुआ है दो बड़े डबल बेड यहाँ पे है, इसलिए चार लोग आप एक रूम में आराम से रह सकते हो रूम में दो चेर और एक टिपॉई है, ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटी है रूम में एसी लगा हुआ है, लेकिन उसके एक्स्ट्रा चार्जेस आपको पे करने पड़ते है कबर दिया हुआ है, जहाँ पे आप आपका लगेज सामान रख सकते हो बाजू में ही वाश बेसिन है, मिरर लगा हुआ है वाश रूम बहुत बड़ा है और क्लीन है काफी स्पेसियस रूम है, और यहाँ के चार्जेस है तेड़ हजार रुपए पर परसन देड़ हजार रुपए पर परसन के पैकेज में आपको दोनों टाइम टी, ब्रेकफास, लॉंच, डीनर और शाम को बार्वेक्यू सब कुछ इंक्लूडेड रहेगा और यह है रूम से बाहर निकलते ही दिखने वाला खूबसूरत नजारा डाइनिंग एरिया काफी बड़ा है फूड कॉलिटी काफी बढ़िया है और यहां आपको वेज, नौन वेज, डोनों आप्शन्स अवेलेबल है यह है इनकी ग्राउंड फ्लोर की रूम्स और उसके उपर ही डाइनिंग एरिया है और जो उपर दिख रहे है यह है फिर्स्ट फ्लोर की रूम्स अच्छ प्लोर की रूम्स यह है इनका सेपरेट बोटिंग पॉइंट आपके पैकेज में कायकिंग पाइडल बोट इंक्लूडेड है पावर बोट के लिए आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने पड़ते है वाव ऐसा खूबसूरत संसेट कौन देखना नहीं चाहेगा यह है रिसॉर्ट का नाइट व्यू लाइटिंग की वज़े से बहुत ही खूबसूरत लग रहा है यहाँ बैठके म्योजिक, बार्बेक्यू और चाय लेने का मज़ा ही कुछ और है यहां स्टे के लिए टेंट की फैसिलिटी भी अवेलेबल है मॉर्निंग वाक एंड ब्रेकफास्ट